मैंने तुमसे कहा था कि पूर्ण गुरुओं ने मन के विनाश के लिए अलग-अलग रास्ते बनाए हैं। आइए हम क्रिया के मार्ग से शुरू करें, क्योंकि शरीर के माध्यम से मन की मुख्य गतिविधि क्रियाओं की है। जब तक मन है तब तक शरीर है और कर्म भी है। क्रियाएं छाप छोड़ती है और छापें मन को खिलाती है। तो असत्य अहंकार को साकार रूप में बदलने के लिए मनोनाश के अलावा और कोई उपाय नहीं है। इसलिए मास्टर्स चाहते थे कि कार्रवाई इस तरह से की जाए कि छापों के प्रभाव नपुंसक हो जाए। इसलिए कोई परिणाम नहीं, कोई बंधन नहीं। ऐसे तीन तरीके हैं जिनके द्वारा किया गया कार्य बाध्य नहीं होता है। एक तो कार्य करना है लेकिन बिल्कुल बिना किसी स्वार्थ के, लेकिन यह निस्वार्थ कार्य जिसे निस्वार्थ सेवा कहा जाता है, लगभग असंभव है। दूसरों के प्रति दया की भावना भी नहीं होनी चाहिए। जिस क्षण आप सोचते हैं कि आप दूसरों के सेवा कर रहे हैं या उनका उद्धार कर रहे हैं, आप पकड़ में आ जाते हैं और बाध्य हो जाते हैं। दूसरा तरीका यह है कि आप जो कुछ भी करते हैं उसे ईश्वर या पूर्ण गुरु को समर्पित कर दें। यह समर्पण एक पल के विराम के बिना निरंतर और निरंतर होना चाहिए। यदि आप ऐसे करने में सक्षम हैं तो क्रियाओं का कोई प्रभाव नहीं बनता है, लेकिन यह बहुत मुश्किल है। तीसरा तरीका है उसके आदेश पर कार्य करना जिसका मन नष्ट हो गया है और इसलिए छापों से मुक्त है। यदि आप वह करते हैं जो वह आपको करने के लिए कहता है तो आप बाध्य नहीं हैं। यह भी आपके लिए आसान नहीं है। आपको पूर्ण गुरु में सौ प्रतिशत अटूट विश्वास होना चाहिए। दूसरा मार्ग है ध्यान का। कुछ गुरुओं ने ध्यान और एकाग्रता के माध्यम से ही मन को हराने का तरीका बताया। जब मन एकाग्र होता है तो उसका आगे का कार्य कमजोर हो जाता है और संस्कार अपने आप समाप्त हो जाते हैं। इस प्रकार जो संस्कार पृथ्वी कीड़ों के समान है और जिनका निष्पादन होना चाहिए, वह स्वयं को खाते हैं। लेकिन इस प्रक्रिया के दौरान मन निराश महसूस करता है और अधिक हताश हो जाता है।
अवांछित विचार जो आपके पास कभी नहीं थे, आप पर हमला करते हैं। और अंततः तीन चीजों में से एक होता है। एक, आप ऊब जाते हैं और आप अधिक ध्यान केंद्रित नहीं कर सकते। दो, आपको नींद आती है या थकान आती है। तीन, आपको अधिक से अधिक बुरे विचार आते रहते हैं। बहुत कम लोगों के लिए जो बहादुर दिल से धैर्यपूर्वक बनाए रखते हैं, इसका परिणाम यह होता है कि मन अस्थायी रूप से रुक जाता है। तब व्यक्ति को परमानंद भाव का अनुभव होता है। लेकिन वह एक डोप की तरह हो जाता है जिसकी उसे लत लग जाती है या वह समाधि में चला जाता है। लेकिन यह मनोनाश नहीं है। इस प्रकार एकाग्रता से मन का नाश संभव नहीं है। तीसरा मार्ग है भक्ति का। जब कोई पूरी तरह से भगवान या पूर्ण गुरु के प्रति समर्पित होता है तो वह खुद को भूल जाता है और उसके दिमाग को नया बाध्यकारी संस्कार बनाने का कोई मौका नहीं मिलता है। शाश्वत प्रिय हमेशा मौजूद है लेकिन जब तक आप अपने पुराने आदतों से बाहर नहीं निकलेंगे तब तक आप उनसे मिलने की आकांक्षा कैसे कर सकते हैं? तो हफीज कहते हैं।
ए हफीज़, यदि आप अपने प्रिय की उपस्थिति चाहते हैं तो अपने आप को उससे दूर न करें। लेकिन भक्ति मार्ग से भी पूर्ण और निरंतर आत्म विस्मरण व्यावहारिक रूप से असंभव है, तो नहीं मनोनाश। इस प्रवचन के अंत में बाबा ने कहा, मन का काम है अहंकार को शरीर के माध्यम से सोचना, मिथ्या अनुभव करना और संस्कारों का अनुभव करना। लेकिन जब मन देखता है कि झूठा अहंकार अपनी तानाशाही को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है, तो विनम्र, ढीले और कमजोर इंप्रेशन बनाता है जो अंततः लक्ष्य की ओर ले जाते हैं।
इस प्रकार या तो निस्वार्थ सेवा या ध्यान या भक्ति के माध्यम से, हालांकि पूर्ण नहीं है, लेकिन अगर कायम है, तो सौ प्रतिशत विश्वास के साथ एक चरण आता है जब मन स्थायी रूप से आराम पर होता है या पूरी तरह से शांत हो जाता है और हर जगह भगवान को देखता है और उसके साथ एकता की लालसा।
केवल पूर्ण व्यक्ति जो स्वतंत्र है दूसरों के मन को, यहाँ तक कि जनता के मन को भी मिटा सकता है। जब मन मरता है तो अहंकार को वास्तविकता का एहसास होता है। मनोनाश के साथ ज्ञान का उदय होता है। ज्ञान से मेरा तात्पर्य मैं ईश्वर राज्य हूँ के अनुभव से है।
तब ईश्वर का ज्ञान तुम्हारा है। ईश्वर सर्वज्ञ है, तो एक झटके में तुम सब कुछ जान लेते हो। आप जानते हैं कि जानने के लिए कुछ भी नहीं था या है। अवतार मेहर बाबा की जय।